एलो इस्टुलेंट्स मैं आपको जोलोजी के प्रैक्टिकल के स्पेसिमेन दिखा रही हूँ ठीक है फिस्ट के आज हम देखेंगे पेट्रो माईजोन ठीक है पेट्रो माईजोन देखेंगे यह कोडेटा फाइलम का है पेट्रो माईजोन ठीक है इसका ग्लास है पेट्रो माईजोन सिया ठीक है यह इसका और जीनस है पेट्रो माईजोन ठीक है यह अफरिका अमेरिका सभी जगा पाया जाता है ठीक है पेट्रो माईजोन जो होता है इसका सरीर लंबा होता है, ठीक है, 90 cm लंबा होता है या और इसका सरीर सीर धर और पूछ में बटा हुआ है, ठीक है, ट्रंक और टेल रिजन में बटा हुआ है इसके सरीर में seven pairs साथ जोड़ी गिल पाये जाते हैं ठीक है और सरीर पे कोई scales नहीं है सल्क नहीं पाये जाता है इनके सरीर पे इनके सीर में आपको दो नेत्र इसमें पाये जाते हैं सीर पे दो नेत्र आई होते हैं मुँ में जबड़ी का अभा होता है इनके mouth में jaw का अभा होता है absent होता है jaw और यह क्या करते हैं मश्लियों के सरी से चिपक कर अपना भोजन प्राप्त करते हैं इसके tail पर ठीक है tail पर एक tail fin होगी और इसमें दो dorsal fin पर दो dorsal fin पाये जाते हैं नर और मादा अलग-अलग होते हैं यह ठीक है दोनों जन्तू अलग-अलग होते हैं इनमें इसका main जो है साथ चोड़ी जो गिल पाये जाता है और इसके जो जबड़े अनुपस्तित होते हैं यह इसका यह पहचान करने का इसका लक्षन है पेट्रो माईजॉन का ठीक है इसके mouth पे अहां पे सक्कर्स पाये जाते हैं यह अगला specimen है मिक्सीन ठीक है मिक्सीन है इसका phylum है कॉड़ेटा ठीक है मिक्सीन ओडिया क्लास का है यह और इसका genus हम देखेंगे मिक्सीन होती है ठीक है इसका सरीर भी लंबा है यह 60 cm लंबा होता है ठीक है इसमें head, trunk और tail region है सिर ठीक है धर और पूछ में बटा हुआ है इसमें जो है 10 से 14 जोड़ी गिल्स पाये जाते हैं ठीक है और इसमें सामने में आपको tentacles दिखाई देगा mouth के पास में यहाँ पे ठीक है होठों जो इनका मुह है शरीर के सीरे पर होठों द्वारा घिरा हुआ होता है ठीक है सरीर पे इनके बहुत सारे mucus छिद्र पाये जाते हैं जिनसे हम ऐसा क्या होता है mucus निकलता रहता है यह उभै लिंगी होते हैं ठीक है इन्हें hack fish कहा जाता है और इनके सरीर के अगले सीरे पर anterior पार्ट पर फोर टेंटिकल्स पाये जाते हैं जो इनको identify करने में help करते हैं और इनके मुँ से सटा हुआ ही एक नासा छित्र होता है नॉस्ट्रील पाये जाता है यह जो होते हैं मश्लियों के सरीर की बाह सत्था पर विशेश रूप से चिपकी हुई पाये जाती है और उनके देभित्ती को बोडिवाल को भीद कर अंदर के जो उनके अतरंग है ठीक है उनके जो और्गन्स हैं और मसल्स को खाते हैं यह झाल पर जाता है